Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं, डीएड और बीएड का जो मुद्दा है बहुत ही गरमाया हुआ है और यहाँ पर आपका एक जो KVS का रिज़ल्ट रुका हुआ था पीआरटी का, उस मामले में एक आपका जो है नोटिफिकेशन आ गया है कि आपके जो KVS PRT वाले छात्र छात्राएं थे उनमें बीएड डिग्रीधारी जो हैं उनको इसमें मौका नहीं दिया जा रहा है। मतलब जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था उसी के अधीन, ठीक है। और आपने जब फॉर्म फिल किया होगा KVS PRT का तो उसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि आपकी जो जो KVS PRT की जो भर्ती की जाएगी वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन रहेगी, ठीक है। तो इस पर फैसला आ चुका है। तो KVS का जो PRT का रिजल्ट है वो बहुत ही जल्द आपको लगभग पंद्रह से बीस दिन में देखने को मिल जाएगा। इसमें केवल आपके जो प्राथमिक पात्रताधारी रहेंगे डीएड वाले, उनको यहाँ पर शामिल किया जाएगा, ठीक है। अब वहाँ पर एक ऑप्शन और खुल कर के आएगा, अभी आपका आज से ही आने लगेगा कि उस टाइम पर यदि आप आपकी डीएड भी है और बीएड भी है और यदि आपने बीएड फिल कर रखा था तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद अब क्वेश्चन ये उठ रहे हैं कि जैसे KVS PRT से बीएड डिग्री वालों को बाहर कर दिया है, क्या अदर राज्य में जो आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षाएं की जा रही हैं या हो गई हैं और जिनको नियुक्ति भी मिल गई है, क्या उनमें जो वर्ग तीन है जैसे एमपी में, तो क्या इससे जो डीएड वाले इसमें शामिल हो चुके हैं, नियुक्ति भी हो गई है, क्या इनको हटाया जाएगा? तो अभी कुछ कह नहीं सकते, इस पर भी फैसला आएगा क्योंकि जो डीएड वाले हैं उन्होंने केस कर रखे हैं, ठीक है। तो हो सकता है हटा भी दें और ना भी हटाएं, लेकिन हटा नहीं सकते क्योंकि बहुत लंबी प्रोसेस होती है ये। और यहाँ पर वो थोड़ी ना यहाँ पर मांगने गए थे कि हमें शामिल करो, तुमने खुद मौका दिया और उनने फॉर्म फिल किए, ठीक है। और अपनी काबिलियत के हिसाब से वो यहाँ पर वर्ग तीन में ज्वाइन कर पाए, ठीक। इसके बाद आपकी जो बिहार भर्ती परीक्षा है उसमें भी कहीं कहीं होल्ड पर रखा जा रहा है बीएड वालों को, तो बाद में इस पर जो नोटिस आते हैं उसके हिसाब से फिर फैसला सुनाया जाता है, ठीक। तो अभी KVS PRT से जो बीएड डिग्रीधारी हैं उनको इसमें शामिल नहीं किया जाएगा और अब आपका जो रिजल्ट है वो बहुत ही जल्द आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वैसे आपके एमपी टेट में जैसे अभी सेकेंड काउंसलिंग हुई वर्ग तीन की, तो उसमें होल्ड कर देना चाहिए था, लेकिन इन्होंने होल्ड नहीं किया, बीएड वालों को भी यहाँ पर ज्वाइन करने का मौका दिया। तो अब लगता है कि आपके एमपी में ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि बीएड वालों को यहाँ पर वर्ग तीन से हटाया जाए। ऐसा हो सकता है कि जो आगामी भर्ती परीक्षाएं होंगी उसमें ये नियम लागू कर दें, ठीक है। तो आपको चिंता की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका जो है आप बिल्कुल सेफ रहिए, ठीक है। और जो कुछ भी होगा, हो सकता है आपको छः महीने का ब्रिज कोर्स करा दिया जाए, ठीक, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या है यहाँ पर, लगभग पंद्रह हज़ार बीएड वाले, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता है कि सबको हटाएं, ठीक। तो I hope आपको जानकारी अच्छी लगी हो, ठीक। Thank you.